नमस्कार दोस्तों, हम कई दिन से न्यूज़ पर देख रहे हैं कि दिल्ली में जंतर मंतर पर कई छात्र धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, जिनमें उनकी मांगे हैं कि एक कोर्स है N I S D L Ed और इस कोर्स को करने के बाद आप टीचर बन सकते हैं। ये डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन है, जो एन आई एस संस्था द्वारा कराया गया था। ये दो वर्ष का डिप्लोमा है और भारत सरकार ने जब हमारे केंद्र में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मोदी जी थे, तभी उन्होंने इस कोर्स को प्रो, ड्रीम प्रोजेक्ट बताकर इसको लॉन्च किया था और बड़ी बड़ी नोटिफिकेशन निकाली गई थी, अखबारों में छपी हुई थी और ये उसमें लिखा था कि ये कोर्स करने के बाद आप देश में कहीं भी अध्यापक की वैकेंसी में फार्म डाल सकते हैं और आप सरकारी मास्टर बन सकते हैं। और इसमें हुआ क्या कि कुछ दिन के बाद जब हर राज्य में नोटिफिकेशन निकलने लगा तो वहाँ पे एन आई एस से डी एल एड वालों को हटा दिया गया। जब वहाँ से हटा दिया गया तो ये सब बच्चे कोर्ट में गए। कोर्ट ने इसे 18 महीने को मानते हुए इस डिग्री को रद्द कर दिया। तो हमारे ये समझ में नहीं आ रहा है कि सरकार एक बार कोर्स करवाती है, फिर उसको रद्द करवा देती है। और ये तमाम चौदह लाख बच्चों ने इस कोर्स को किया। और अभी हम देख रहे हैं कि कुछ बच्चे इस कोर्स को करने के बाद सरकारी नौकरी कर रहे हैं। तो ये सरकार किस तरह दोगलापंथी कार्य कर रही है कि कुछ लोग इसी कोर्स को करने के बाद सरकारी नौकरी कर रहे हैं, सरकारी नौकरी कर रहे हैं और कुछ लोगों की ये सर्टिफिकेट मान ही नहीं है। तो कुल मिला के ये सरकार दोगलापंथी कर रही है इन चौदह लाख बच्चों के साथ। और जहाँ तक से देखा जाए तो ये जो न्यायपालिका है और जो मीडिया है, ये भी सब बिक चुकी है। अगर देखें आज असलियत तो ये जो न्यायपालिका है ये भी बिक चुका है। अगर ये बिका ना होता तो ये सर्टिफिकेट पे कहीं अट्ठारह महीना नहीं लिखा है। जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था जब फार्म ऑनलाइन हो रहा था, उस पर सीधे लिखा दो वर्षीय डिप्लोमा कोर्स। जो सर्टिफिकेट मिला है उस पर लिखा है सत्रह से उन्नीस, यानी सत्रह, दो हज़ार सत्रह में ये कोर्स शुरू हुआ था और 2019 में ये पूरा हो गया था। और उस सर्टिफिकेट पे भी दो वर्षीय डिप्लोमा लिखा है। तो ये न्यायपालिका भी बिक, बिक चुका है। ये अट्ठारह महीने करार देते हुए इस कोर्स को इनवैलिड करार दिया। और अब आज के डेट में जितने शिक्षक हैं सब धरना प्रदर्शन दे रहे हैं, न जाने कितने लोगों का जान चला गया इसमें। और जो एम एच आर डी है, N I S D L Ed है, जो एन सी टी है, ये जो करवाए थे, ये भी निकल के कुछ आगे नहीं आ रहे हैं, ना कुछ बोल रहे हैं। और ये प्रधानमंत्री, ये मोदी जी इस कोर्स को अपना प्रोजेक्ट ड्रीम कोर्स बताकर इसको लॉन्च करवा के करवाए थे, लेकिन आज मोदी जी भी इस पे कुछ एक शब्द नहीं बोल रहे हैं। इनके कान में लग रहा है कि कोई जू नहीं रेंग रहा है। इस तरह का बताओ, ये हमारे देश के प्रधानमंत्री इस तरह का धोखेबाज निकले कि चौदह लाख बच्चों का एक कोर्स लॉन्च करवाने के बाद आज इन इनवैलिड हो गया ये कोर्स। ये कैसा प्रधानमंत्री है, ये कैसा शिक्षा मंत्री है हमारे देश का, ये कैसा हो गया? कहते हैं हमारा भारत एक लोकतांत्रिक देश है, ये कैसा लोकतांत्रिक देश है? बच्चे भटक रहे हैं, उनकी बातें नहीं सुनी जा रही है, मनमानी हो रहा है बच्चों के साथ।